दोस्तो नमस्कार कैसे हैं आप दोस्तो आज मैं जो आपके लिए वीडियो लेके आया हूँ मुझे नहीं लगता जो आज मेरी वीडियो देखके कोई ये ट्वीक अपने फोन में मिस करेगा I think सभी के सभी अपने फोन में डाउनलोड करना चाहेंगी तो चलिए देर के बिना आज की वीडियो को हम शुरू करते हैं और दोस्तो जिनको आज की मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज मेरी वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सबस्क्राइब करना मत भूलना तो गाइस सबसे पहले मैं आपको ये दिखा दू मेरे पास है दोनों आईफोन सेवन और दोनों के दोनों जेल ब्रोकन है और इनका वर्जन है एक का 13.4.1 और एक का 14.3 और जो आज का हमारे ट्वीक है वो वट्सेप से रिलेटिड है हमारा आप मैं आपको दिखाता हूँ कैसे मैंने इस आईफोन में वो ट्वीक डाउनलोड किया हूँ है जिसका नाम है वट्सुई ये देखिए मैंने इस आईफोन में डाउनलोड किया हूँ है जब आप डाउनलोड कर लेंगे आपकी सेटिंग में पैनल में आ जाएगा ऐसे वट्सुई 3 के नाम से इस source का मैं आपको link description में दे दूँगा आप इसी source से download कर लें जाके आपके लिए फ्री में हो जाएगा download अब कैसे मैं आपको दिखाता हूँ suppose करो हम कोई chat करते हैं ये देखिए ये दोनों phone में WhatsApp है chat करके दिखाता हूँ ये देखिए सबसे पहले यहाँ पर typing indicator आ रहा है क्योंकि मैं इस phone से इस पर message send कर रहा हूँ ये देखिए आ गया ठीक है अब सबसे पहले मैं आपको इसका typing indicator मिस करके दिखाता हूँ setting में गए what so i3 में गए privacy में गए disabled typing indicator आपने इसको on कर देना है अब ये देखिए मैं कुछ भी type करूँगा ये देखिए यहाँ पर show नहीं होगा ये देखिए कुछ भी आप करने typing शोन ही होगा उसके बाद एक और feature इसका देखिए disable recording indicator किसी को record करके कुछ message send करना ये भी on कर देंगे ये देखिए यहाँ पर show नहीं हो रहा है मैं कुछ record कर रहा हूँ ये देखिए message चला भी गया है देखिए अब एक और इसका feature देखिए disable reader इसको on कर देंगे अब ये देखिए यहाँ से मैं इस phone पे अपने इस phone पे कुछ message करूँगा ये देखिए यहाँ पर मुझे typing indicator देखेगा क्योंकि मैंने इस phone में tweak install नहीं किया हुआ मैंने सिरफ इस phone में किया हुआ अब ये देखिए यहाँ पर दो click आगे मैं online हूँ दोनों phone पे online show हो रहा हूँ एक दूसरे को बट ये देखिए यहाँ पर blue tick mark नहीं आएगा हाला कि मैंने message पढ़ लिया है ये देखिए देख रहे हैं आप ये देखिए यहाँ पर blue tick mark नहीं आएगा ये देखिए ये क्यूं हुआ ये मैंने disable read receipt कर दिया अब एक और option है disable delivery receipt जब मैं इसे on करूंगा ये एक warning देगा ये वाली इस feature will cause a delay message because whatsapp server will stop sending you new message अगर आप ये emergency में use करना चाहें तो कर सकते हैं ये देखिए ये मैं क्यूं कह रहा हूँ अब ये कोई भी message में और को आएगा ये देखिए यहाँ पर एक टिक मार के यहाँ पर show होगा दियान से देख रहे हैं आप जैसी मैंने उसको on किया ये देखिए देख रहे हैं आप एक टिक मार को on होगा और मैं यहाँ पर सारे message रिलीड कर चुका हूँ अब हमने बेशेक इसे off कर दिया अब सबसे जो important feature है ये देखिए freeze last scene अब हमने बंद किया इसे whatsapp को यहाँ पर ये देखिए मेरा last scene आ गया 924, 934 PM अब हमने on किया whatsapp पर आये मैं online show हो गया अब ये देखिए इसका कमाल whatsapp preference पे गए privacy पे गए last scene हमने ये देखिए यहाँ पर ये मैंने on जैसे किया ये option आ गया whatsapp need to relaunch in order to apply changes हमने relaunch कर दिया ये देखिए जैसे दुबारा whatsapp on हुआ ये देखिए मैं online ओँ और यहाँ पर ये देखिए इसने मेरी last scene freeze कर दिया 934 पे अब ये देखिए मैं इसको message करूँगा इस phone पे send ये देखिए ना मैं online show हो रहाँ इनको इस phone पे ना मेरा कोई typing indicator आ रहा है अब ऐसे ही इदर से मेरे को message आएंगे ये देखिए देख रहे हैं आप तो दोस्तों मैं इसलिए कह रहा हूँ ये अगर कोई business purpose के लिए भी चाहता है ये tweak मतलब one of the best tweak है ये privacy को लेके किसी की especially जो whatsapp यूज़ करते हैं ये देखिए आप अब इसको हमने off कर दिया इसमें इतनी सारी option है अभी तो मैं आपको सिरफ कुछ ही दिखा रहा हूँ जब आप download करेंगे आप tons of option है guys आप इसकी use कर सकते हैं अब हमने ये भी off कर दिया ये भी ये देखिए यहाँ पर भी ये relaunch कह रहा है हमने later कर दिया हमें भी off कर दिया off कर दिया ये देखिए guys अब बेशक हम बाहर गए दुबारा whatsapp launch कि हम मेरे को online show होगा यहाँ पर ये देखिए जैसी मैंने वो off किया सारे के सारा online show हो रहा है ये देखिए देख रहे हैं आप अब यहाँ पर blue tick mark भी आगया मेरे off करती अब आप आगे देखिए एक और चीज दुबारा से whatsapp में गए चैट में गए ये चैट देख रहे हैं अब ये चीज एक देखिए keep contacts deleted chat deleted message अब हमने इसे on कर देना है अब इसको on करने के बाद ये देखिए अब इसका क्या benefit है ये देखिए आप guys अब मान लो कोई हमें गलती से message कर देता है वो delete करता है ये देखिए delete for everyone का option होता है यहाँ पे ये देखिए आप delete for everyone अगर मैं इस message को यहाँ से delete for everyone करूँगा तो भी ये मेरे पास रहेगा ये देखिए आप दियान से guys ये देखिए यहाँ पर ये अलग से ऐसे sign मना हुआ आगया है देख रहे हैं आप ये देखिए अब मैं इसको delete करता हूँ delete for everyone ये देखिए आप ये देखिए फिर से यहाँ पर sign मना हुआ आगया तो guys कोई आपके delete message भी कर देता है delete for everyone हो जाता है तो भी आपके वास still वो message रहेंगे इसलिए मैं आपको कहा रहा हूँ ये one of the best tweak है jailbreak tweak जिसे हम what so you three कह रहे है ये देखिए इसका source का link description में है आप जाके download कर सकते हैं और guys इसमें इतनी option है अभी तो मैं दिखाई नहीं पारा theme से अलग theme store है इनका notification है जैसे set करना चाहें अपने recording set कर सकते है media देखिए unlimited photo send कर सकते है save profile picture किसी की profile picture save करनी है अब वो भी on करके किसी की भी profile picture save कर सकते है अगर आप करना चाहें active button guys tons of option मैं फिर से कह रहा हूँ बहुत option है इसमें आप जब download करेंगे आप उसके recording set कर सकते हैं यह तीन चार option हो रहा है यह locked है भी क्योंकि यह जब paid version लेंगे तो जैसे message scheduler करना हो किसी को वो भी है hide chat का auto reply contact spoofing किसी को fake message भेजने हो तो वो भी है तो दोस्तों मैं फिर से बता दू इस tweak का नाम what'sui 3 source देख लेंगे आप यह बिल्कुल free tweak है यह रहा source यह रहा apt.fouadrhev.com आपने यह source डाउनलोड कर लेना है और यहां पर है यह what'sui 3 यह दोस्तों बिल्कुल free है आपके लिए जब आप डाउनलोड करेंगे तो इसमें tons of option है आप अपने recording यूज़ कर सकते हैं इसको तो आशा करता हूँ मैं आपको आज का मेरा tutorial पसंद आया होगा अगर पसंद आया होगा तो please मेरी वीडियो को like और मेरे channel को subscribe करना मत भूलना अभी के लिए इतना ही धन्यवाद